Student welcome to net crackers. मैं anurag sharma इस चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूं। स्टूडेंट CUET exam 2024 की सीरीज में आज ये हमारा तीसरा लेक्चर है। इससे पहले हम लोगों ने प्लेटो को और अरिस्टोटल को डिस्कस किया, हमने समझा किस तरह से ग्रीक फिलोसफी की शुरुआत हुई, और ऐसे में प्लेटो और अरिस्टोटल के बाद हमारे आज तीसरे सबसे महान चिंतकों में से एक Machiavelli की हम लोग बात करेंगे, Niccolo Machiavelli. ये नाम जब भी लिया जाता है तो उस नाम के साथ जुड़ता है वो दौर जो कि एक डार्केस्ट एरा माना जाता है political science की या पॉलिटिकल थॉट्स की डेवलपमेंट के क्षेत्र में। देखिए, हम तीन अलग-अलग युगों की बात करते हैं, प्राचीन काल जो था, फिर मध्यकालीन युग और अभी जो चल रहा है आधुनिक युग। इंग्लिश में इसको कहते हैं ancient time, medieval era and the modern one. जब एंशिएंट टाइम की हम बात करते हैं, प्राचीन युग की बात करते हैं, तो ज़्यादातर जो पॉलिटिकल आइडियाज़ हैं उसमें आपको देखने को मिलता है कि वो आइडिया सोशल कॉन्सेप्ट्स को लेके काफ़ी ज़्यादा डेप्थ में जाते हुए नजर आ रहे हैं। बट फिर जब मिडेवल एरा की शुरुआत हुई तो the concept of God become very highly popular among the political aura. यहाँ पर प्रॉब्लम ये आई कि जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस थे धीरे-धीरे यूरोप के अंदर चर्चेज उनको कैप्चर करने लगे। चर्चेस का बोलबाला इतना ज़्यादा बढ़ गया था, इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि एक समय ऐसा भी आया जब किंग से ज़्यादा पॉप की चला करती थी, या जो चर्चेस के पादरी हुआ करते थे, ये क्या फादर जिनको कहा जाता है, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने लगे। और इस एक एरा के अंदर जो Political Thought थी, जो इंस्टीट्यूशनल सॉवरेनिटी थी, वो डिक्लाइन पर आ गई। और इसी एरा के सबसे लास्ट फेज में आते हैं Niccolo Machiavelli. ऑल्दो इस एरा के अंदर एक चीज़ थी जहां एक तरफ चर्चेस का बोलबाला था, दूसरी तरफ मोनार्की अपने पीक पे थी, तीसरी तरफ साइंस धीरे-धीरे डेवलप हो रही थी। ये वो टाइम था जब एस्ट्रोनॉमी में, मैथमेटिक्स में और बहुत सारे एरियाज के अंदर मल्टीपल डेवलपमेंट्स हमें देखने को मिलती है। ऐसे में Machiavelli आते हैं इटली से। इटली का एक बहुत सुंदर शहर फ्लोरेंस। फ्लोरेंस से Machiavelli आते हैं और फ्लोरेंस उस समय एक पूरा राज्य हुआ करता था। और यहाँ से जब Machiavelli अपने विचार सबके सामने रखते हैं तो इन विचारों में बहुत स्पष्टता हमें नजर आती है, जो उनके रियलिस्ट होने के साथ-साथ एक विजनरी होने की पहचान भी देती है। अब ये वही टाइम था जब मेडिची फैमिली का राज फ्लोरेंस पे हुआ करता था। Machiavelli के अगर पॉलिटिकल करियर की बात की जाए तो एक क्लर्क के तौर पर इन्होंने शुरुआत की, बट अपनी नॉलेज और अपनी इंटेलेक्चुअलिटी के चलते ये उस एक राज परिवार के दरबार में काफ़ी हाई पोजीशन तक पहुंच गए और आप कह सकते हैं एज अ मिनिस्टर इन्होंने वर्क किया। मेडिची फैमिली का डिक्लाइन भी देखने को मिला।
जब बात करते हैं Niccolo Machiavelli की और उनके विचारों की, तो ये वही समय था जब एक तरफ Niccolo Machiavelli जैसे थिंकर्स ने जन्म लिया जो कि पॉलिटिकल सॉवरेनिटी को सेपरेट करना चाहते हैं उस फेयर से जिसको आप गॉड या उस समय की फेमस पेपल थ्योरी, जहां चर्चेस का बोलबाला हुआ करता था। अब हम पेपल थ्योरी की बात करते हैं तो ये बेसिकली एक ऐसी थ्योरी है जो कि कहती है कि चर्चेस जो हैं वो सॉवरेन हैं, कोई भी राजा, कोई भी इंस्टीट्यूशन जो है स्टेट का वो चर्चेस से ऊपर नहीं है। इसी दौरान एक और थ्योरी ने जन्म लिया, that is called two swords theory, दो धारी तलवारों का सिद्धांत। टू शॉर्ट्स थ्योरी कहती है कि एक तलवार जो है वो तो राजतंत्र है, राजा है, दूसरी जो है वो ये चर्चेस है। अब चर्चेस का रोल अगर उस समय समझा जाए तो वो इस सेंस में समझा जा सकता है कि चर्चेस इतने सॉवरेन हो चुके थे कि वो हर मामले में इंटरफेयर करने लगे थे, राजा की और राजतंत्र की खुद की कोई अहमियत नहीं रही थी। और इसका रिजल्ट ये हुआ कि जब पावर इतनी चर्चेस की बढ़ गई तो चर्चेस अथॉरिटेरियन वर्क करने लगे, अथॉरिटेटिव तरीके से वर्क करने लगे। साथ ही चर्चेस के द्वारा एक्सप्लोइटेशन और करप्शन के मामले भी बहुत ज़्यादा सामने आने लगे। एज अ रिजल्ट हुआ ये कि जो डिक्लाइन था मिडेवल एरा के लास्ट में वो स्टार्ट हो गया था इस तरह की थ्योरीज का, जहां पर चर्चेस को ज़्यादा एक तरह से आप कह सकते हैं बल मिला था या वो बहुत स्ट्रॉन्ग तौर पर सामने आए थे। इससे एक पूरी फिलॉसफी का जो है डिक्लाइन हो गया था और जो किंगशिप थी, जो मोनार्क्स थे, वो दोबारा से स्ट्रॉन्ग होके सामने आए थे। ऐसे में Machiavelli सीधे तौर पर एक बात कहते हैं, वो कहते हैं there is a difference between the morality, God and between the politics. God और जो पॉलिटिक्स है इसको सेपरेट कर देते हैं Machiavelli, और इसको सेपरेट करते हुए अपने विचारों को अपने द्वारा लिखी गई एक किताब The Prince के अंदर वो समझाते हैं। अब Niccolo Machiavelli को जब आप पढ़ेंगे तो ऑल्दो उन्होंने बहुत सारी राइटिंग्स लिखी हैं, बट सबसे फेमस The Prince है। Why we are giving a reference of Prince? Because Prince ही वो किताब है जिसके अंदर Niccolo Machiavelli के विचारों को सबसे बेहतर तरीके से समझा जा सकता है। इसी किताब के अंदर Niccolo Machiavelli किंग कैसा हो, उसको एक्ट कैसे करना चाहिए, राज्य कैसे चलाना चाहिए, इन सब बातों पर अपने विचार रखते हैं। और जब महात्मा गांधी ने The Prince को पढ़ा तो कहा कि I am very much sure के Niccolo Machiavelli ने अर्थशास्त्र को पढ़ा होगा इसको लिखने से पहले। एग्जैक्टली अगर आपने कौटिल्य के अर्थशास्त्र को पढ़ा है तो बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज आपको नजर आएंगी, यहाँ तक कि लगेगा कि The Prince जो है वो अर्थशास्त्र का ही इंग्लिश वर्जन है। ठीक है, ये आपको लगेगा। वाई? बिकॉज किंग कैसा होना चाहिए, कहाँ उसको ब्रूटैलिटी करनी चाहिए, कहाँ नहीं करनी चाहिए, इन सब चीज़ों पे Machiavelli भी बात करते हैं। अब यहाँ पर दो चीज़ें आपको Machiavelli के आइडिया में सुनने को मिलती हैं। पहला तो है कि why he wants to separate politics with God, and second, why Machiavelli believed that the modern time politics is actually corrupt and biased. So he wanted to change the entire system of politics at that time. और आज इसी टॉपिक के ऊपर हम लोग बात करेंगे। साथ ही आप में से जितने भी स्टूडेंट अभी CUET 2024 exam जो कि मार्च में होना चाह रहा है, होने वाला है, उसकी प्रिपरेशन अगर आप कर रहे हैं तो आप net crackers की ऑनलाइन क्लासेस के साथ जुड़ सकते हैं, जहां हमारे कोर्सेज बेस्ड हैं डायरेक्टली CUET exam के लिए। From the last 10 years we are dealing with different examination which are conducted by the many university, JNU, DU, Jamia, BHU and etc. And now we are launching our courses for CUET exam, which is a combined exam for all these universities. So you can join our courses which is already started and some of them are about to launch very soon. तो चलिए स्टूडेंट Niccolo Machiavelli से शुरुआत करते हैं और यहाँ पर समझते हैं कि क्या डिफरेंस Machiavelli बेसिकली क्रिएट करना चाहते हैं। अब मैं मोरालिटी वर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूँ, कहीं जगह पर लिखा होता है गॉड, भगवान। हिंदी में हम बोलते हैं राजनीति और नैतिकता। अब ये डिफरेंस Machiavelli किस तरीके से कंसीडर करते हैं? Machiavelli कहते हैं कि वो अपने समय का, अपने टाइम का एक जिक्र करते हुए कहते हैं कि मैं जब छोटा था तो एथेंस के बारे में, सॉरी फ्लोरेंस के बारे में काफ़ी सुना करता था, फ्लोरेंस की पावर के बारे में सुना करता था, फ्लोरेंस कितना ज़्यादा मजबूत था इटली के अंदर उसको समझा करता था। बट आज ये दौर है जहां फ्लोरेंस अपनी सारी पावर खो चुका है, अपने डिक्लाइन के ऊपर है। और उसका एक बड़ा रीज़न ये है कि जो हमारा राजतंत्र है वो करप्ट हो चुका है, वो उस तरह से काम नहीं कर रहा जिस तरह से उसे करना चाहिए। और दूसरी बड़ी वजह ये है कि जो रूल ऑफ गॉड है वो हावी है हमारे राजतंत्र के ऊपर। अब आप इमेजिन कीजिए एक ऐसा राजा जो अपने छोटे बड़े फैसलों के लिए भी पूरी तरीके से डिपेंड करता है कि क्या you know guidance उसको मिलेंगी फ्रॉम the churches, उसके बेसिस पे वो फैसले लेगा। तो इस वजह से जो Machiavelli हैं वो उस समय के जो कॉन्सेप्ट से उनको क्रिटिसाइज करते हैं। अब आप इस चीज़ को अगर बहुत बड़े तौर पर समझें तो ऐसी बहुत सारी किताबें आपको पढ़ने को मिलेंगी जो यूरोप में उस एरा के टाइम पर क्या हो रहा था, अंधविश्वास किस तरह से फैला हुआ था, उसको समझाने का काम करेंगी। अब होता क्या है, हम भारत के अंधविश्वास को तो पढ़ लेते हैं, हमें हमारी एन सी ई आर टीज़ के अंदर अलग अलग किताबों में ये तो पढ़ाया जाता है कि भारत में क्या हो रहा था, बट हम अंग्रेज़ों के साथ क्या हो रहा था यूरोप के अंदर या वेस्ट में क्या हो रहा था वो हमें पता ही नहीं है। हमें लगता है कि दुनिया की सारी कुरीतियाँ, ठीक है, सारे के सारे जो बैड हैबिट्स थी वो भारतीयों में ही थी। यहीं पर जात पात का इशू था, यहीं पर वुमेन एक्सप्लोइटेशन था, दुनिया में तो कुछ था ही नहीं। बट अगर आप यूरोप का इतिहास उठाएंगे तो आपको एक्सप्लोइटेशन एट पीक नजर आएगा, आपको समझ में आएगा कि किस तरह से यूरोपियन थिंकर्स या वेस्टर्न थिंकर्स वुमेन को एसेट, एक प्रॉपर्टी की तरह डील करते हैं। ठीक है, कितने ज़्यादा ऑपरेशन, कितना ज़्यादा एक्सप्लोइटेशन वुमेन ने वहाँ पर झेला है। और अगर हम धर्म की बात करें कि रिलीजियस एक्सप्लोइटेशन, तो वो आप इमेजिन नहीं कर सकते, उतनी एक्सट्रीमिटी थी वेस्ट में, और आज भी बहुत हद तक वो एग्जिस्ट करती है। ऑल दो वेस्टर्न मीडिया उसको उस तरह से बाहर नहीं निकालता, बट येस इट एग्जिस्ट। तो पॉलिटिक्स की और मोरालिटी की अगर बात करें तो ये कहते हैं कि जो पॉलिटिक्स है वो एक सोशल एस्पेक्ट में वर्क करता है, सामाजिक तौर पर कार्य करता है, जबकि मोरालिटी ये इंडिविजुअल है। अब ऐसा क्यों कहते हैं? कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड अगर हम कहें या मोरालिटी की बात करें तो इंडिविजुअल क्यों है? मान लीजिए अगर आपको राजा बनाया जाए और आपके सामने कोई व्यक्ति आए जिस पे इल्ज़ाम हो चोरी का, और ये आपसे कहा जाए कि सर इसने चोरी की है, इसने एक रोटी चुराई है। आप उससे पूछते हैं कि भाई आपने ऐसा क्यों किया, तो वो कहता है कि सर मेरे बच्चे भूखे थे इसलिए मैंने रोटी चुरा ली, मैं मजबूर था, मुझे माफ़ कर दीजिए। अब आप बताइए कि ऐसे में आप क्या कहेंगे? आई थिंक 99% लोग ये कहेंगे कि चलिए रोटी चुराई थी, उसने किसी को हार्म नहीं पहुंचाया, उसका इरादा किसी को नुकसान पहुंचाने का नहीं था, उसके बच्चे भूखे थे तो सिर्फ उसने रोटी चुरा ली। बट एक राजा की तरह अगर आप सोचें और राजा इस रोटी चुराने के इल्ज़ाम में उसको बरी कर दे कि जाओ भाई कुछ नहीं होता, तो क्या ये न्याय होगा उसके साथ जिसके घर से रोटी चुराई गई? अब टेक्निकली देखा जाए तो हो सकता है कि उस इंसान को उससे कोई बड़ा लॉस ना हुआ हो, बट पॉइंट इज दैट कि अगर आप आज उसको छोड़ देंगे ये कह के कि इट्स ओके, तुम्हें भूख लगी थी तुमने रोटी चुरा ली, इट्स ओके, तो वो फिर ज़िंदगी भर कभी भी रोटी कमा के नहीं खाएगा, वो हमेशा चुरा कर ही खाएगा। ठीक है, तो आप एक ऐसा एग्जाम्पल क्रिएट करेंगे जहाँ पे आप बहुत लीनियंसी दिखा रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा करुणा दिखा रहे हैं, और आप बेसिकली सिंपैथी के आगे अपनी जो जजमेंट है, लॉस है, उनको सप्रेस कर रहे हैं। तो ऐसे में Machiavelli कहते हैं जो किंग है उनको ब्रूटल होना चाहिए। कोल्ड ब्लडेड वर्ड का इस्तेमाल करते हैं Machiavelli. कहते हैं इस कंडीशन में भी Machiavelli राजा के लिए कहते हैं कि सजा दो, और ऐसी सजा दो कि एग्जाम्पल क्रिएट हो जाए। दिल्ली के अंदर एक जगह है हौज खास, हौज खास में एक प्लेस है जहां पर कुतुबुद्दीन ऐबक चोरों की गर्दन काट के रखवाया करते थे, ताकि आते जाते लोग उन गर्दनों को देखें और उनको रियलाइज हो कि भाई चोरों के साथ क्या करना चाहिए। If you come to Hauz Khas metro station, it is very near by that. Okay, तो पॉइंट इज दैट कि आपको इस तरह के एग्जाम्पल क्रिएट करने पड़ते हैं। और किंग के लिए कहते हैं कि किंग जो है ये अपनी एक आर्मी रखनी चाहिए अलग से। ठीक है, क्यों? क्योंकि हो सकता है किंग पे कोई अटैक करे, तो एक पर्सनल आर्मी किंग रखे, they should be very brutal, और किंग के इशारों पे वो लोगों को मारे।
अगर मान लीजिए किंग को लगता है कि भाई उसकी सत्ता, उसके शासन पे कोई सवाल उठा रहा है, तो उसको असैसिनेट कर दो, मरवा दो उसको, ठीक है। इसके अलावा क्या कहते हैं कि जो मोरालिटी है वो दो तरह की होगी, नैतिकता दो तरह की होगी, एक होगी पब्लिक मोरालिटी, एक होगी पर्सनल मोरालिटी। अब ये जो केस था चोरी वाला, इसमें अगर किंग कहता है कि आप फ्री हो, कोई नहीं होता, आपने रोटी चुराई, इट्स ओके, आप जाओ, तो इससे ठीक है, ये आपकी इंडिविजुअल मोरालिटी हो गई। पर पब्लिक मोरालिटी क्या कहती है कि आप उसको क्या दो, पनिशमेंट दो, ठीक है। पब्लिक मोरालिटी कभी ये नहीं कहेगी। तो आपको किसको फॉलो करना है हमेशा? पब्लिक मोरालिटी को। जनता जो कह रही है उसको मानो, आप खुद का क्या सोचते हो उसको मत मानो। मैं एक और उदाहरण आपको देता हूँ, ठीक है। जब हम रामायण महाकाव्य का जिक्र करते हैं तो उसमें एक छोटा सा हिस्सा आता है जब श्री राम जी सीता जी को कह दिया कि भाई आप जो है जंगल में चले जाइए, ठीक है, क्योंकि लोग जो है, प्रजा जो है, इनको शक है कि आप शुद्ध नहीं हैं क्योंकि आप रावण के पास होके आई थी। बट राम जी ने तो खुद उनकी परीक्षा ले ली थी, देख लिया था। बट यहाँ पर भी एक चीज़ समझने को मिलती है कि एज अ किंग उन्होंने इंडिविजुअल मोरालिटी को फॉलो नहीं किया। वो जानते थे कि जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, उनको पूरा विश्वास था सीता जी पर, पर फिर भी उन्होंने क्या किया, लोगों की सुनी, पब्लिक मोरालिटी को फुलफिल किया। अब आप में से बहुत स्टूडेंट ये कहेंगे सर पर ये तो गलत है, किंग को तो वाइज होना चाहिए जैसे प्लेटो कहते थे। बिल्कुल किंग वाइज हो सकता है, बट अगर किंग सिर्फ अपनी ही सोची हुई चीजों को अप्लाई करता रहेगा तो पब्लिक उसके खिलाफ हो जाएगी, क्योंकि हर एक इंसान अलग सोच सकता है अलग अलग कंडीशंस के अंदर। तो इसलिए आपको पब्लिक मोरालिटी को फॉलो करना है। अब यहाँ पर जब इस तरह के विचार ये रखते हैं तो उस समय शेक्सपियर, नाम तो आपने सुना ही होगा, शेक्सपियर लिटरेचर में बहुत बड़ा नाम है, जैसे हमारे यहाँ प्लेटो, ऐसे लिटरेचर में शेक्सपियर। शेक्सपियर जब पढ़ते हैं Machiavelli को तो कहते हैं कि भाई ये बुड्ढा खूसट Machiavelli जो है वो किंग नहीं बना रहा, राजा नहीं बना रहा, शैतान को दिया दिखा रहा है, ठीक है। इतने ब्रूटल आइडियाज हैं, इतना ब्रूटल किंग ये क्रिएट कर रहे हैं। बट Machiavelli इन विचारों के पीछे क्या तर्क देते हैं, वो कहते हैं कि भाई मेरा किंग ऐसा किंग है जो स्टेट को मजबूत बनाएगा, ताकतवर बनाएगा, पावरफुल बनाएगा। क्या मोनार्की को सपोर्ट करते हैं, क्वेश्चन ये उठता है। जी हाँ, बिल्कुल मोनार्की को सपोर्ट करते हैं, बट एक और पॉइंट यहाँ पर राइज होता है, क्या <coughs> बाकी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट्स मोनार्की के अलावा रिपब्लिकन की बात की जाए, डेमोक्रेटिक की बात की जाए, क्या इनको मना करते हैं, गलत हैं? जी नहीं। वो कहते हैं मोनार्की अच्छी है, सबसे बेस्ट है, बट पॉइंट इज दैट कि हर मोनार्क किंग अच्छा हो ऐसा जरूरी नहीं है, तो इसलिए अगर रिपब्लिकन गवर्नमेंट होगी तो आई थिंक वो ज्यादा बेटर रहेगा। अब यही एक ट्विस्ट है Machiavelli के थॉट प्रोसेस में, बिकॉज मोस्टली स्टूडेंट जो Machiavelli को पढ़ेंगे वो यही सोचेंगे कि ये मोनार्क या मोनार्की के फेवर में है, राजतंत्र के फेवर में है, बट ये कहते हैं कि अगर रिपब्लिकन गवर्नमेंट होगी, ठीक है, तो ज्यादा अच्छा रहेगा। क्यों? रिपब्लिकन गवर्नमेंट बेसिकली क्या होती है, बहुत सारे लोग मिलके कुछ एक कैबिनेट या काउंसिल बनाते हैं जिसमें बहुत सारे लोग होते हैं और उनमें से कोई चुन के एक, वैसे कि भारत में अगर आप देखो तो जैसे प्रधानमंत्री होता है तो रिपब्लिकन गवर्नमेंट में भी इसी तरह से स्ट्रक्चर क्रिएट किए जाते हैं। तो ये कहते हैं वो बेटर रहेगा। वाई किंग को कहते हैं कि मोनार्क सही क्यों नहीं है? क्योंकि मोनार्क गलत हो सकता है। आपने किसी एक इंसान को राजा बनाया, ठीक है, अब हो सकता है कि वो राजा कुछ चीजों पे गलत हो या फिर वो टाइम के साथ गलत हो जाए, बट रिपब्लिकन अगर रहेगा तो शायद इस चीज बात की चांसेस बहुत कम है कि इंडिविजुअल सारे गलत डिसीजन लेता रहेगा और कोई उसको रोकेगा नहीं, जबकि मोनार्क के साथ ऐसा हो सकता है। किम जोंग अगर बात की जाए नॉर्थ कोरिया की तो he is kind of you know ultimate totalitarian authority, उसको कोई रोक नहीं सकता, कोई कुछ बोल नहीं सकता, ठीक है। तो अब इमेजिनेशन जो है Machiavelli की वो मोनार्क के फेवर में क्यों थी स्टार्टिंग में, या क्यों वो मोनार्की को या फिर मजबूत राजा की बात करते हैं, बिकॉज वो चाहते हैं कि राजा ऐसे एक्ट करे, ठीक है, अदरवाइज तो डिक्लाइन हो जाएगा पूरे एम्पायर का। स्टेट बना रहे, स्टेट एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है। Machiavelli ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने अपने विचारों के अंदर नेचुरल जो स्टेट है, व्यक्ति जब सबसे पहली बार जंगलों में रहते थे उसकी बात की थी, नेचुरल राइट्स की बात करके जाते हैं कि क्या नेचुरल राइट्स का कॉन्सेप्ट है। और बहुत सारे थिंकर जो इनके बाद आए वो ये मानते हैं कि भले ही Machiavelli मिडिवल एरा के लास्ट में आए थे, पर ये सही मायनों में एक मॉडर्न पॉलिटिकल थिंकर थे। Although mostly even political science में जितने भी लोग हैं दे आर बिलीविंग के थॉमस हॉब्स वो पहले थे, कुछ कहते हैं जीन बुडीन पहले थे, बट हाँ अगर मॉडर्न एरा के स्टार्ट होने के बाद की बात करें तो आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि अगर थॉमस हॉब्स आए जनवरी 2024 में तो Machiavelli आए लास्ट वीक ऑफ दिसंबर 2023 में, ठीक है। तो इस तरह से Machiavelli को कुछ लोग फर्स्ट मॉडर्न पॉलिटिकल थिंकर मारते हैं, मानते हैं, और कुछ लोग थॉमस हॉब्स को फर्स्ट मॉडर्न पॉलिटिकल थिंकर मानते हैं। तो अगर हम ओवरऑल सम अप करें तो Machiavelli का जो मेन आइडिया था, जो बेस आइडिया था, वो इस चीज़ को समझने का था कि एक स्टेट के लिए एक बेस्ट राजा क्या हो सकता है, एक बेस्ट किंग की जो यू नो इमेजिनेशन है वो किस तरीके की हो सकती है, क्या क्वालिटीज किंग की होनी चाहिए, उसके ऊपर बड़े तौर पर डिस्कशन करते हैं। कौटिल्य को अगर आप पढ़ के आए हैं तो बहुत सिमिलैरिटी मिलेगी, वो भी किंग को बहुत ज़्यादा you know एक इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटी मानते हैं, मनु का अवतार मानते हैं और कहते हैं कि किंग के अंदर बहुत सारी क्वालिटी होनी चाहिए, जिन क्वालिटीज़ की बात Machiavelli भी अपने प्रिंस के अंदर करते हैं। प्रिंस को वाइस बनाना चाहते हैं, प्रिंस को चाहते हैं कि वो करप्ट ना हो, अनबाइस्ड हो और वो इस चीज़ को समझे कि जो पावर उसको as a Raja, as a king मिली है, उसका सबसे सही इस्तेमाल किस तरीके से हो सकता है। एंड ये बात, ये कोट बहुत अच्छे से बोलते हैं कि it is a duty of king to remain in power by any how any mean, कि शक्ति में बने रहना ही रा-, जो राजा का है एक तरह से कर्तव्य है, चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़ जाए। आप शक्तिशाली रहो और शक्ति में बने रहो, यही एक राजा का कर्तव्य है। इसके ऊपर बड़े तौर पर फोकस करके जाते हैं। तो स्टूडेंट, आज की हमारी वीडियो में हमने Machiavelli को डिस्कस किया। आप जब इस लेक्चर को सुनेंगे तो जो भी आपके डाउट्स आते हैं आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिखिए। अगले लेक्चर में हम लोग एक और इंपॉर्टेंट थिंकर को डिस्कस करते हुए।